नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस सेशन में हम MTS के गजब QUESTION देखने वाले हैं जो अभी हाल ही फिलहाल ही में एग्जाम हुआ है। एक क्लास इन पे मैं ले चुका हूँ, आज दूसरी क्लास है और आज ही की क्लास में हम सारे QUESTION कर देंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है आने वाले exam के लिए। मैंने केवल बार-बार ये बात बोली आपसे, केवल वही QUESTION लिए हैं जो मुझे लगता है कि इसमें से कुछ माल निकल कर आया है जो आपके काम आ सकता है आने वाले exam में, जिससे आपको एग्जामिनर की सोच पता लग सकती है। जो कुछ नया है, जो कुछ दिखने में नया है, जो कुछ करने में नया है, जो एग्जामिनर का ट्रांसफॉर्मेशन है, वो सब चीज़ें देखने को मिलेंगी और साथ के साथ एग्जाम ओरिएंटेड सॉल्यूशन कि आपको कैसे टैकल करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास पहले QUESTION के साथ। पहला QUESTION है आपके सामने ये, एक व्यक्ति P से Q, P से Q और Q से R, ठीक है, P से Q जाता है 20 की गति से और Q से R जाता है Q की गति से, और फिर R से S भी है, ठीक है, R से S, वो R की गति से, ठीक है, ये R की गति है, R की गति से, ठीक है। P से Q, Q से R, R से S, तीनों डिस्टेंस इक्वल है, बराबर बराबर दूरी पर है। एक सेकंड हो जाइए, ये मैं रेड से करता हूँ, इक्वल डिस्टेंस पे है, ठीक है। और एवरेज स्पीड P से लेके R तक ये आपको दे रखी है, कितनी ये दे रखी है 280/11। और बात करें Q से लेके S तक की, तो स्पीड दे रखी है एवरेज कितनी, 112/3, ठीक है। अब ध्यान से बात समझिएगा भाई, P से लेके R तक सेम डिस्टेंस के लिए एवरेज स्पीड कितनी होती है, टू एक्स वाई, दो इंटू बीस इंटू क्यू बटा एक्स प्लस वाई, इसकी वैल्यू दे रखी है 280/11। काटते हैं, 40 से घटेगा 7 आएगा, और 11 क्यू और 7 क्यू यानी 4 क्यू, 4 क्यू की वैल्यू 140 आ गई, क्यू की वैल्यू 35 आ गई, ठीक है। इसका और इसका औसत दे रखा है, फिर से फॉर्मूला लगाएंगे, टू इंटू पैंतीस इंटू are बटे पैंतीस प्लस are किसके बराबर हो जाएगा, 112/3 के।
पाँच सात दूनी चौदह, चौदह अट्ठे होता है, तो सात इसमें से गया, दो इसमें से गया, पाँच बचा, तो पाँच थी या पंद्रह, पंद्रह में से आठ गया सेवन आर, और सेवन आर की वैल्यू कितनी है पैंतीस इंटू आठ, आर की वैल्यू कितनी आ गई चालीस आ गई, चालीस है बिल्कुल है जी, ये रहा ए ऑप्शन में, ए ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, पहला ही क्वेश्चन देखिए कितना बड़ा है, ये MTS का पेपर है, है ना। <laughs> आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन नहीं है आपके सामने। <clears throat> एक छात्रावास में 45 बच्चे हैं, यदि छात्रों की संख्या में पांच की वृद्धि होती है 45 से 50 हो जाते हैं, तो मैस का जो एक्सपेंस है वो तीस रुपये बढ़ जाता है, परंतु जो औसत है वो दो रुपये कम हो जाता है। उल्टा लिख दिया मैंने, यहां माइनस आएगा या प्लस आएगा, ठीक है, दो नहीं सही है, दो रुपये कम हो रहा है ना, ठीक है, ये पहले वाला है ये अब वाला है, और दो रुपये कम हो रहा है, ठीक है, ये आ गया। अब मुझे बताना है ओरिजिनल डेली एक्सपेंडिचर क्या होगा मैस का, ध्यान से देखिएगा, ओरिजिनल डेली एक्सपेंडिचर निकालना है आपको, बहुत ध्यान से देखना है सभी को। अगर मैं बोलूंगा ई, ई की वैल्यू कुछ ऐसी देखो जो 45 से भाग हो जाए, यानी 9 से। मुझे दो ऑप्शन नजर आ रहे हैं, दो ऑप्शन तो वैसे ही कट गए, ये और ये। अगर मैं 1170 लेता हूं, ठीक है, 1170 में लेता हूं तो कितना आएगा 45 दूनी, ध्यान से देखिए, 45 दूनी 90, 45 छह छब्बीस आ जाएगा, और 1170 और ये 30 1200, 1200 के साथ 24 आ जाएगा, अंतर आ जाएगा दो का, बात बन जाएगी। अगले ऑप्शन को चेक नहीं करना पड़ेगा। अगर बात नहीं बनती तो मैं अगला ऑप्शन सीधा आंसर मार्क कर देता, ठीक है, पूरा सॉल्व नहीं किया मैंने लेकिन यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, थोड़ा कैलकुलेटिव है इसलिए क्लास में लिया गया है। 20 लाख रुपए की एक राशि है, ठीक है, 12% वार्षिक है, डेढ़ साल के लिए हाफ ईयरली पे कितना हो जाएगा? हाफ ईयरली पे 6% हो गया और डेढ़ साल का मतलब है 3 बार। ये आंसर आने वाला है। अब आप खुद सोचिए आप कैलकुलेट कैसे करेंगे। मैं आपकी जगह होऊंगा तो मैं क्या करूंगा, इसमें डीएस कॉन्सेप्ट लगा दूंगा सीधा सीधा। 6 और 1 7 हो गया, 7 का क्यूब यानी 343, यानी 4 3 7 3 10 यानी 1, 1 इंटू 2 तो 2 आ जाएगा, जिसके अंकों का योग 2 हो। 8 2 10 16 18 6 5, बच्चा केवल ये बी ऑप्शन, बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा, जिसके अंकों का योग 2 है, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ऑप्शन इधर कर देते हैं, ध्यान से देखिए। अंजलि ने डिसाइड किया कि वो 45% खर्च करेगी और 55% बचाएगी। 100 में से 45 खर्च करेगी और 55 बचाएगी। बाद में उसे ये रियलाइज हुआ कि उसने केवल ग्यारह हजार चार सौ पचहत्तर रुपये खर्च करे, जो उसने डिसाइड किया था उसके 60% है। इसका 60% यानी 27 हो गया। 27 की वैल्यू दे रखी है 11475। आपको निकालना है अंजलि की सैलरी, यानी 100 की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, ये निकालना है। देखिए मैं आपकी जगह होता तो मैं क्या करता, 9 9 5 100, ध्यान से देखिए, बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर मैं बोलता हूं 27, 27 से अगर मैं काटता हूं, 27 चौक 108, ठीक है, 27 चौक 108 बचा 6, 27 दूनी, तो 4 2 करके कुछ आएगा। 4 2 इसमें नहीं है, 4 2 इसमें नहीं है, 4 2 इसमें नहीं है, 4 2 इसमें है। डी ऑप्शन आंसर हो गया। पूरा कैलकुलेशन मैंने नहीं किया यहाँ पर, ठीक है, पूरा कैलकुलेशन नहीं किया हमने यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। एक खुदरा विक्रेता ने 50 किलोग्राम अरहर की दाल 20% की छूट पर खरीदी। 50 किलोग्राम दाल की खरीद पर थोक व्यापारी द्वारा उन्हें 2 किलोग्राम अरहर की दाल मुफ्त में देने की पेशकश की गई। मान लेते हैं 1 रुपये अंकित मूल्य था उसका दाल का, 50 किलोग्राम और 2 किलोग्राम यानी 52 किलोग्राम मैं लेकर आ रहा हूं, यानी बावन रुपए की, बावन रुपए की चीज है मेरे पास, ठीक है। परंतु मैंने जो खरीदी 20% छूट पर, 50 रुपए की चीज 20% छूट पर यानी 40 रुपए में खरीदी मैंने, ये मेरा सीपी है। और वह बोलता है कि यदि खुदरा विक्रेता दाल की पूरी मात्रा यानी बावन रुपए की दाल अगर मैं ग्राहक को अंकित मूल्य पर बेचता हूं, अंकित मूल्य ये आ गया बावन रुपए, तो मेरा कितना लाभ होगा, ये सेलिंग प्राइस आ गया, तो 12 रुपए का लाभ होगा इस पे, यानी थर्टी परसेंट, तीस प्रतिशत मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ए ऑप्शन मेरा आंसर आ गया। प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करता हुआ क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करते हुए कॉन्सेप्ट एग्जाम में आ रहे हैं लगातार। मैं बार बार आपसे कितने सालों से बोल रहा हूँ, पढ़िए तो प्रैक्टिकली पढ़िए, नहीं किरण की बुक आप पढ़ के और वैसे क्वेश्चन की उम्मीद कर रहे हैं पेपर में आ जाए। चीजों को समझिए वाकई में असलियत में हो क्या रहा है। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। <clears throat> एक व्यक्ति धारा की विपरीत और धारा की दिशा कुल मिला के 15 घंटे में तय करता है। 300 किलोमीटर की दूरी है, ठीक है। Time taken by man to row 9 kilometre down stream, ये बराबर है, टाइम अगर सेम है, देखिए ध्यान से, टाइम अगर सेम है तो डिस्टेंस का रेशियो हो गया कितना, डाउन स्ट्रीम में और अप स्ट्रीम में कितना हो गया, ये नौ हो गया तो ये तीन हो गया, तो स्पीड का रेशियो क्या होगा, ये भी नौ तीन हो जाएगा डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम के अंदर। ठीक है, ध्यान से देखिए, उसका मतलब क्या हो गया, तीन एक। ठीक, तो तीन सौ बटा तीन एक्स डाउन स्ट्रीम प्लस तीन सौ बटा एक्स बराबर आ गया पंद्रह के। ठीक है, ये आ गया। मेरे को स्टिल वाटर निकालना है, स्टिल वाटर में स्पीड क्या होगी, वो क्या होगा, ये अगर थ्री एक्स है, ये एक्स है, तीन प्लस एक चार, चार बटा दो यानी टू एक्स, टू एक्स निकालना है। उससे पहले मेरे को एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ऑप्शन देख लेता हूँ। अरे भाई ऑप्शन तो बहुत अजीब से हैं, ऑप्शन है बहुत अजीब से। मेरे को खुद कुछ वैल्यू रख के अगर मैं सॉल्व करना चाहूँ, या फिर मैं सॉल्व भी कर सकता हूँ। देखिए थ्री अगर मैं थ्री एक्स बनाता हूँ तो नौ सौ तीन बारह सौ, बारह सौ बटे तीन यानी चार सौ बटा एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ गई चार सौ बटे पंद्रह। ठीक है, टू एक्स की कितनी आएगी, आठ सौ बटे पंद्रह, यानी पाँच इंटू एक सौ साठ, पाँच इंटू तीन, एक सौ साठ बटे तीन, तिरपन पॉइंट तीन तीन, ये रहा, ये सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा, तिरपन पॉइंट तीन तीन। कैलकुलेशन है और क्वेश्चन में ऐसा नहीं है सीधा जैसे आज तक एग्जाम में पूछा गया था या आज तक बुक्स में दिया गया था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ही है, एलसीएम निकालना है इसका आपको, ध्यान से देखिए, इसका आपको एलसीएम निकालना है। ठीक है, एलसीएम क्या होता है, एक ऐसी वैल्यू जो तीनों से भाग हो जाए, यानी एक के अंदर कुछ पावर होगी, दूसरे के अंदर कुछ पावर होगी, तीसरे के अंदर कुछ पावर होगी। यानी मेरे को हाईएस्ट पावर तो लेनी पड़ेगी। मेरे पास तीन पावर है एक्स की, आपके पास चार है, आपके दोस्त के पास पांच है। एलसीएम लेंगे तो एक्स की पावर पांच से भी भाग होना चाहिए, इसका मतलब है कम से कम एक्स की पावर पांच लेना पड़ेगा, अगर उससे कम लेंगे तो बात नहीं बनेगी, यानी हाईएस्ट पावर। तो हाईएस्ट पावर मैं देखता हूं दो की कितनी आ गई, आठ, तीन की सात, तो कहां पर है आंसर, ये रहा आंसर, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन हमारा आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, 45% of 80% of A to 30% of 40% of B. अब मैं परसेंट परसेंट बोल जाता हूँ। अच्छा ये भी अनुपात में ये बोल रहा है, अरे बाप रे, देख रहे हो क्वेश्चन, देख रहे हो आप, पैंतालीस अस्सी ए, ठीक है, और तीस चालीस बी बराबर है पंद्रह बटे चार के। ऐसा कभी देखा है किताब में? ये दिया हुआ है, चालीस का दुगना आ गया, पंद्रह का तीन गुना आ गया, तीन से आ गया दस गुना, और दो से आ गया पांच गुना, पांच बटा चार आ गया ए बाय बी। वो बोलता है औसत इसका, यानी इसका दुगना हो गया 135, ये नौ की वैल्यू है इसके योग की, पंद्रह गुना ए माइनस बी यानी एक यूनिट यानी पंद्रह आंसर हो जाएगा। ए माइनस बी क्या है, एक यूनिट, एक की पंद्रह आ जाएगी, औसत इतना है तो टोटल इसका दुगना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नहीं है आपके सामने। एक बैग में पांच रुपए के, दस रुपए के और दो रुपए के, ये तीन सिक्के हैं। ध्यान से देखिएगा, ये तीन तरीके के सिक्के दे रखे हैं, ठीक। अब वो क्या बोलता है कि भाई पांच रुपए के सिक्के आठ ज्यादा हैं इससे, परंतु इससे बीस परसेंट कम है, यानी अगर इसके फाइव एक्स सिक्के होंगे तो इसके फोर एक्स सिक्के होंगे, ठीक है। ध्यान से देखना, चार से भाग होने वाला ऑप्शन लेना चाहिए जहां तक मेरा ख्याल है। What is the number of five rupees coin, मेरे को ये बताना है, ठीक है। फाइव रुपीज कॉइन, तो चार से भाग होने वाला तो एक ही ऑप्शन नजर आ रहा है मेरे को, यही आंसर होना चाहिए, ठीक है। अगर देखिए बीस है तो ये कितने हो जाएंगे, पच्चीस, और ये बीस है आठ ज्यादा यानी ये बारह हो जाएगा, तो एक सौ बीस, दो सौ बीस और पचास, दो सौ सत्तर, बात बन गई। वैसे तो बात बनाने की जरूरत ही नहीं थी क्योंकि एक ही ऑप्शन था, अगर कोई और ऑप्शन भी होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। हमें केवल ये करना था कि वेरीफाई करना था जैसे मैंने करा है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन में से नहीं है। किसी पेन का अंकित मूल्य एक्स है, selling price of one packet of X pen after discount of पंद्रह परसेंट is ये, ठीक है। मार्क प्राइस है एक्स एक पेन का, एक्स पेन का कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर।
सभी पेनों की कीमत एम एमपी मार्क प्राइस अंकित मूल्य पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, यानी पिचासी परसेंट की, इसका पिचासी परसेंट बराबर है किसके, तेरह सौ साठ के। पिचासी परसेंट मतलब क्या होता है, सत्रह बीस, सत्रह अट्ठे अस्सी गुना, यानी इसका अस्सी गुना हो गया सोलह सौ, यानी ये एमपी आ गया। एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, सोलह सौ आ गई, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चालीस आ गई। चालीस मेरा आंसर हो जाना चाहिए, चालीस का मतलब है बी ऑप्शन, बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है, एग्जामिनर खेल रहा है, केवल वही आगे बढ़ पाएगा जिसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा होगा, जिसका कॉन्सेप्ट पे क्लैरिटी बहुत अच्छी होगी, जिसका कैलकुलेशन बहुत अच्छा होगा। ठीक है, एक सेकंड रुक जाइए। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। एक ऑफिस में 900 एम्प्लॉई हैं, किसी दिन केवल 10% फीमेल आती हैं, बाकी 10% फीमेल एम्प्लॉयज को छोड़ के बाकी सब आते हैं। अगले दिन 8% पुरुष को छोड़कर सब आते हैं, और दोनों ही दिन जो लोग आते हैं उनकी संख्या सेम थी। इसका मतलब दोनों ही दिन जो लोग एब्सेंट थे उनकी संख्या भी सेम थी। यानी 10% फीमेल का बराबर है किसके, 8% मेल के। तो एफ बाय एम कितना आ गया, ये आ गया हमारा आठ बटे दस। आपको क्या निकालना है, total number of male employees. 18 का 50 गुना, ठीक है, तो 10 का 50 गुना हो गया 500। 500 आंसर आ जाना चाहिए आपका। 500 कहां पर है, डी ऑप्शन में है, डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अक्षय के पास 30 आर्टिकल हैं, ध्यान से देखिएगा, अक्षय के पास 30 आर्टिकल हैं, सबका सेम कॉस्ट प्राइस है, वह उन्हें 30% ऊपर मार्क करता है, 30 और 39, ठीक है, या फिर मैं बोल सकता हूं 300 की चीज उसने 390 रुपए मार्क करी, सीपी और एमपी 30% ऊपर, ठीक है। उसने 15 वस्तु, 15 वस्तु का मतलब है 150 रुपए की वस्तु आधी, और बाकी आधी पहली बेची 20% डिस्काउंट पर, ठीक है, 20% डिस्काउंट पहली पे, यानी 150 का 20% डिस्काउंट हो गया कितना, 30 रुपए, 120 में बेची उसने, ठीक है। एक सेकंड हो जाइए, गड़बड़ हो गई ना यहाँ पर, गड़बड़ हो गई भाई। 150 की तो सीपी है, डिस्काउंट मिलेगा एमपी पर, तो एमपी कितना आ गया, एमपी भी 30% ऊपर आ गया, ठीक है, कॉस्ट प्राइस से, यानी 195 आ गया, ठीक है। अब इस पे 20% का डिस्काउंट मिल रहा है, समझ रहे हैं बात, तो कितने का डिस्काउंट मिलेगा, 20% हो गया एक बटा पाँच यानी उनतालीस रुपये, तो उनतालीस रुपये का डिस्काउंट देके 156 में वो बेच रहा है। अब जो बचे हुए 15 आर्टिकल हैं यानी 150 रुपये की चीज, उस पर क्या कर रहा है, 150 की चीज ये भी कितने की हो गई, 195 की, परंतु इस पे 10% का डिस्काउंट यानी उन्नीस रुपये पचास पैसे का। 20 कम करता हूं तो एक सौ पिचहत्तर, एक सौ पिचहत्तर पॉइंट पाँच हो गया, ठीक है। अब मैं देखता हूं फायदा हो रहा है 630 का, फायदा देखिए कितने का, 6 का यहाँ और 25.5 का यहाँ, 31.5, और इसकी वैल्यू दे रखी है 630। आपको निकालना है सीपी यानी 300, ठीक है। एक सेकेंड रुक जाइए, ये क्या हो गया, पचास छः पच्चीस पॉइंट पाँच इकतीस पॉइंट पाँच cost price of each article, ये तो 30 आर्टिकल का है, 300, एक आर्टिकल का कितना हो गया, 10 हो गया, ठीक है। इसका दुगना और साथ में जीरो, इसका दुगना साथ में जीरो यानी 200, तो 200 रुपये मेरा आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया, 200 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, एमपी का दो बटा पांच सीपी के चार बटे सात के बराबर है, ठीक है। तो एमपी और सीपी का रेशियो क्या आ गया, 10 और 7 आ गया। यदि 15% की डिस्काउंट दिया गया तो फायदा कितने प्रतिशत का हुआ, ध्यान से देखिए। 15% का अगर मैं डिस्काउंट देता हूं तो साढ़े आठ रुपए में बेचूंगा, फायदा कितना हो गया 1.5 का, कितने पर, 7 पर, ठीक है। तो ये कितना हो गया डेढ़ सौ बटे सात, तो डेढ़ सौ बटे सात किस में आएगा, सात दूनी इक्कीस सत्ते, ये आ गया सी ऑप्शन, 21 के करीब आंसर आ जाएगा। इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस होता है, बाईस सत्ते एक सौ चौवन होता है, 22 से कम और 21 से ज्यादा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये ए का 80% बी के 90 परसेंट से तेरह ज़्यादा है, जबकि ए के 40 परसेंट का बी के 60 परसेंट के साथ अनुपात ये है। 40 और 60 को काटता हूँ, दो तीन लिखता हूँ सीधा, ए बाई बी लिखता हूँ सीधा, ये आ गया दस बटा नौ। ये कलाकारी करी है इस बार एग्जामिनर ने, तभी मैंने क्लास में लिए हैं क्वेश्चन। पाँच तीन, पाँच तीन का मतलब है मैं पचास और तीस ले लेता हूँ, मान लेते हैं, ठीक है। पचास का अस्सी परसेंट हो गया चालीस, ठीक है, और बी का नब्बे परसेंट हो गया सत्ताईस। इसमें तेरह का ही अंतर आ रहा है, देखिए। इसका मतलब जो वैल्यू ली है मैंने वो एग्जैक्ट ली है। नहीं, ए ये नहीं निकालनी मेरे को, ए नहीं निकालना, ए माइनस बी निकालना है। ए माइनस बी कितना आएगा भाई, पचास में से तीस गया, बीस आंसर आएगा, सी ऑप्शन आंसर आएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आंसर आ गया। खुद देख सकते हैं कितने बढ़िया लाजवाब क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ध्यान से देखना है बिल्कुल। पी ट्रेन क्रॉस करती है क्यू को 45 सेकंड में जब वो विपरीत दिशा में होती है। ट्रेन की लेंथ, ट्रेन पी और क्यू की लेंथ 1200 और 1500 है, कुल मिला के 2700 हो गई। 2700 को मैं 45 से भाग करता हूं अगर, तो स्पीड आती है कितनी, 60, 60 मीटर प्रति सेकंड ऐड करने पर, ठीक है। और वो बोलता है ट्रेन की स्पीड, क्यू की स्पीड 144 है, 18 की वैल्यू 5 होती है, 144 हो गया 8 गुना, यानी 40 आ गई क्यू की, 40 मीटर पर सेकंड। पी की कितनी आ जाएगी, 20 मीटर प्रति सेकंड। अब उसने क्या बोला कि पी ट्रेन 1800 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, 1800 ये हो गया और इसकी लंबाई है 1200 यानी 3000, तो 3000 मीटर की दूरी वो 20 के हिसाब से कितनी देर में तय करेगी, 150 सेकंड में तय करेगी। डी ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, एक कपड़ा विक्रेता पैंसठ मीटर कपड़ा ग्यारह रुपए प्रति मीटर के लाभ पर इतने रुपए में बेचता है, एक मीटर कपड़े का क्रय मूल्य क्या है? पैंसठ से पहले मैं भाग करता हूं तो यह आता है सात गुना, सात गुना नहीं नौ गुना, तो नब्बे आ गया, ये एसपी आ गया नब्बे। इसके अंदर ग्यारह रुपए प्रॉफिट भी है, तो सीपी कितना रहेगा, सेवेंटी नाइन रहेगा। डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। इसकी लैंग्वेज मुझे अच्छी लगी इसलिए क्वेश्चन मैंने ले लिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। आठ लड़कियों की औसत आयु वाई है, पांच नई लड़की इनमें शामिल होती हैं जिनकी आयु y plus three, y minus six, y plus पंद्रह, y plus eight, y plus six है, कक्षा में शामिल होती हैं, तो कक्षा का नया औसत क्या होगा? नए औसत के लिए हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं नेट बदलाव कितना है। छः से छः गया, पंद्रह तीन अट्ठारह, आठ छब्बीस, छब्बीस साल बढ़ रहे हैं, आठ और पांच तेरह, तेरह लोगों में तो औसत कितना बढ़ जाएगा, दो साल बढ़ जाएगा। यानी जो औसत y था अब वो y प्लस टू हो जाएगा। एवरेज का क्वेश्चन अलग तरीके से बना के दिया है। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ए बी सी से, ए सी से बीस परसेंट अधिक है। ए अगर बारह है तो सी दस हो जाएगा। देखो बी यहां पर है। अब मैं आगे बढ़ता हूं, बी डी से पंद्रह परसेंट कम है, यानी पिचासी परसेंट की वैल्यू ये है एक सौ सत्तर, पिचासी का दुगना सौ का दुगना दो सौ, यानी डी की वैल्यू बीस आ जाएगी। तो इसका पिचासी परसेंट नजर आ रहा है मेरे को। सी कितना प्रतिशत है डी का, फिफ्टी परसेंट, आंसर आ जाएगा। बी ऑप्शन हमारा आंसर हो गया। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है यार, बढ़िया क्वेश्चन है। जो दिमाग चला सकता है पेपर उसी का है। वैसे बहुत सारे क्वेश्चन आसान आए हैं, मैंने केवल वही क्वेश्चन लिए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के आगे के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये क्वेश्चन करके जाने बहुत जरूरी है। दो मिक्सर और एक टीवी, दो मिक्सर एक्स मान लेते हैं और एक टीवी पांच सौ रुपये का है, और एक मिक्सर और दो टीवी सात सौ रुपये के। आपको बताना है एक टीवी की कीमत जो कि वाई है। एक टीवी की कीमत देखिए चार सौ तो नहीं हो सकती, वैसे तो सॉल्व करके हो जाएगा, पर फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूं। ठीक है, तीन सौ भी नहीं हो सकती, अगर मैं तीन सौ रखता हूं छह सौ, एक्स की वैल्यू आ गई सौ, दो सौ, तीन सौ हो जाएगी बिल्कुल। मैं ऐसे भी कर लेता हूं, आप भी कर सकते हैं, बड़ी बात नहीं है। और एक्स वाई के लिए तो देखो सॉल्व करना सभी जानते हैं कि भाई तीन सौ रखा तो छह सौ आ गया, एक्स की वैल्यू सौ आ गई, सौ रखते हैं दो सौ आ गया, दो सौ का मतलब है वाई की वैल्यू फिर से तीन सौ आ गई, तो सी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, ध्यान से देखिए। अब इस तरीके के क्वेश्चन एग्जामिनर ने सिंप्लीफिकेशन के डाले हैं इस बार। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, इसमें मैं करने की कला आपको लगातार सिखाता हूँ। डिवाइड है मतलब तीन ये दो ये, तीन बटा आठ प्लस एक बटा तीस। इसे मैं क्या लिखता हूँ, इसे लिखता हूँ एक सौ बीस यानी पैंतालीस और चार उनचास, उनचास बटे एक सौ बीस। ठीक है, अब मैं इसकी बात करता हूं, तीन से घटा दो आ गया, एक बटा दो, एक बटा पांच, एक बटा दस, एक बटा आठ, एक बटा दस और एक बटा आठ अगर मैं सॉल्व करता हूं चालीस के हिसाब से तो चार बटा चालीस, पांच बटा चालीस, नौ बटा चालीस और चालीस का तीन गुना करूंगा सत्ताईस बटा एक सौ बीस। उनचास में से सत्ताईस गया तो बाईस बचा, बाईस बचा एक सौ बीस यानी ग्यारह बटे साठ। अब आपने देख ही लिया होगा मैंने किस तरीके से क्वेश्चन आपके सामने सॉल्व किया है, कितनी चीजें लिखी हैं, आधे से ज़्यादा चीज़ें दिमाग में है। और ये मैं लगातार आपको सिखाता आ रहा हूँ कि ये ऐसे कट जाते हैं और फिर ये यहाँ, ये यहाँ, ये ऐसे कट जाते हैं, फिर ये यहाँ, ये यहाँ, ठीक है, लिखना नहीं है ज़्यादा। अगला क्वेश्चन नहीं है आपके सामने। पी स्टार्ट करता है ए से छह बजे, ठीक है, ए से बी, ए से बी, यहां से पी स्टार्ट करता है, ठीक, छह बजे और आठ घंटे में यहां पहुंचता है। क्यू स्टार्ट करता है यहां से और नौ घंटे में यहां पहुंचता है, ठीक है। जब वो मिलते हैं तो उनके द्वारा तय की गई दूरी का अनुपात आपको बताना है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है यार, ध्यान से देखना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। <clears throat> हम्म, एक सेकेंड रुकिए, क्या मैं इसे वेट, अच्छे से समझिए ना, जब समझ ही रहे हैं तो ध्यान से देखते हैं, आइए ध्यान से देखिएगा। अब मैं अगर इसकी टाइम आठ ले लेता हूँ, इसका नौ ले लेता हूँ, ठीक है। आठ और नौ के हिसाब से दूरी आ गई बहत्तर, ये नौ हो गई स्पीड, ये आठ हो गई, ये स्पीड है, ये डिस्टेंस है, ये टाइम है, ठीक है, ये आ गया। अब मैं देखता हूँ छः से आठ, ये आठ बजे निकलता है, दो घंटे, दो घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगा, अट्ठारह।
ठीक है, अब आठ बजे ये यहाँ से निकलता है नौ की गति से, ये यहाँ से निकलता है आठ की गति से, और दूरी कितनी बची, अट्ठारह चला गया तो चौवन बची। ठीक है, अब ये अगर सेम पॉइंट पे मिलते हैं, अब ये समझिएगा केवल, ये भूल जाइए, ये समझिए, मिलते हैं अगर टाइम सेम है, टाइम सेम है तो जो स्पीड का अनुपात होता है वही डिस्टेंस का हो जाता है, यानी नौ अनुपात आठ। तो सत्रह की वैल्यू अगर चौवन है तो नौ की वैल्यू कितनी आ गई, चौवन इंटू नौ बटा सत्रह। ठीक है, ये डिस्टेंस आया पी का, तो पी ने कुल कितनी दूरी तय करी होगी, अट्ठारह प्लस चौवन इंटू नौ बटा सत्रह। और क्यू ने कितनी दूरी तय करी होगी, क्यू ने तो आठ दूरी तय करी है, आठ इंटू चौवन बटा सत्रह। ठीक है, और क्यू और पी का अनुपात निकालना है। अगर मैं काटता हूं अट्ठारह से, अट्ठारह गया ये तीन आया, अट्ठारह गया ये तीन आया। ठीक है, सत्रह एकम सत्रह और सत्ताईस यानी चवालीस, चवालीस बटे सत्रह, आठ तीन चौबीस, चौबीस बटे सत्रह, सत्रह से सत्रह गया, चार से काटता हूँ ग्यारह और छः, ग्यारह और छः दिख रहा है किसी ऑप्शन में, ये रहा सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा सिक्स इस टू इलेवन। बड़ा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ध्यान से देखिएगा। वो बोलता है एक सिटी में साठ प्रतिशत पॉपुलेशन पुरुषों की है, बची हुई चालीस महिलाओं की है। जो मैरिड है और नॉन मैरिड है उनका अनुपात पाँच सात है, यानी बारह की वैल्यू साठ है, तो जो मैरिड है वो कितने हो गए, पांच गुना यानी पच्चीस। जो मैरिड नहीं है वो कितने हो गए, पैंतीस। ऐसी महिलाओं में देखते हैं दो अनुपात तीन का मतलब है पांच की वैल्यू चालीस, तो एक की आठ हो गई, दो की सोलह और तीन की चौबीस। ये पूरा डाटा आ गया आपके सामने, कितने मैरिड हैं, कितने नहीं हैं, कितने पुरुष में से, कितने महिलाओं में से। आपको बताना है कुल पॉपुलेशन का कितने मैरिड हैं। पच्चीस और सोलह इकतालीस, तो सौ में से इकतालीस मैरिड हैं तो इकतालीस प्रतिशत हमारा आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन हमारा आंसर हो गया। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आएंगे। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। एक राशि को ए बी सी में आठ चार तीन में बांटा गया, आठ चार तीन। ए ने अपनी राशि डी और ई में बांट दी नौ अनुपात सात में, तो ए की राशि सोलह होनी चाहिए। सोलह का मतलब है इसे सोलह बनाओगे तो ये आठ हो जाएगा, ये छह हो जाएगा। इसने डी और ई में बांट दी, डी को दे दी नौ, ई को दे दी सात।
अब पूछा गया है ratio of share of C and D, C और डी का अनुपात हो गया छह नौ, यानी दो तीन, दो तीन का मतलब हो गया सी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये मेरा आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं सभी को बात क्लियर होगी। बढ़ते हैं आगे। सिंप्लीफिकेशन है क्वेश्चन, इसका मतलब क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये मतलब है इसका। ठीक है, ए निकालता हूं अगर मैं, तीन चौक बारह और दो चौदह, और ये कितना आ गया दो प्लस दो चार, चौदह बटे चार यानी सात बटा दो। ठीक है, यानी कितना आ गया सात बटा दो आ गया ए की वैल्यू। ठीक है, ये कितना आ गया दो दूनी चार, और ये कितना आ गया दो माइनस तीन माइनस एक, माइनस चार आ गया यार ये तो। तो साढ़े तीन में से चार गया, यानी साढ़े तीन और चार साढ़े सात, साढ़े सात का स्क्वायर बताना है। पिचहत्तर का स्क्वायर बताइए, सात अट्ठे छप्पन पच्चीस, छप्पन पच्चीस कहाँ पर है, डी ऑप्शन में है। सेवेंटी फाइव का जब स्क्वायर निकालते हैं तो यही देखते हैं सात से अगला नंबर क्या आएगा आठ, तो उसको गुणा कर देते हैं इससे और आखिर में पच्चीस लगा देते हैं। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ए और बी की आयु का अनुपात सात तीन है, सात साल बाद ये अनुपात दो एक हो जाएगा। अंतर तो समान रखिए भाई, ये चार है तो इसमें भी चार का अंतर होना चाहिए, इसीलिए मैं इसे आठ चार बना रहा हूं, चार से गुणा करके। ये सात साल बाद है, ठीक है। क्या बोलता है वो, कितने साल बाद आज से इसका अनुपात तीन दो हो जाएगा। बात समझ रहे हो, तीन दो का मतलब अंतर तो समान ही रखना है चार का, यानी बारह और आठ, ये पूछा है। तो देखिए सात से आठ हुआ, आठ से नौ होगा, नौ से दस होगा, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह, छह से सात, सात से आठ। ठीक है, तो सात से बारह कितना हो गया, पांच, पांच बढ़ गया, तो पांच बढ़ेगा कितने साल में, सेवन इंटू फाइव पैंतीस साल में। ये मेरा आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, पांच रुपए और दस रुपए के सिक्के मिला के कुल चालीस सिक्के हैं, जो कुल राशि बनती है तीन सौ दस रुपए। आपको डिफरेंस बताना है दस रुपए के और पांच रुपए के सिक्के से जो बनेगी राशि उसका। देखिए एलिगेशन का कॉन्सेप्ट लगाने वाला हूं मैं। चालीस के चालीस सिक्के अगर मैं मान लेता हूं पांच के हैं, चालीस के चालीस सिक्के मान लेता हूं दस के हैं, पर एग्जैक्टली है क्या, ये है, इतनी राशि है मिला के। तो ये आ गया आपका एक सौ दस, ये आ गया नब्बे, यानी जो सिक्कों की संख्या है नौ अनुपात ग्यारह में है, यानी ये सिक्के हो गए आपके कितने अट्ठारह, ये सिक्के कितने हो गए बाईस, बीस की वैल्यू चालीस है। आपको बताना है इनसे जो वैल्यू बनेगी उनका अंतर कितना होगा। अट्ठारह इंटू पांच यानी नब्बे, बाईस इंटू दस यानी एक दो सौ बीस, तो अंतर कितने का है, एक सौ तीस का है। एक सौ तीस हमारा आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन आंसर हो गया। कुछ अलग है क्वेश्चन में, वाकई में कुछ अलग है। अगला क्वेश्चन नहीं है आपके सामने। एन में दो बदलाव किए गए, साढ़े बारह प्रतिशत और सोलह प्रतिशत। बदलाव यानी बढ़ोतरी, यानी मैं ये बोलूंगा एन चार सौ है तो इंक्रीज के बाद क्या हो जाएगी, ठीक है। साढ़े बारह प्रतिशत यानी एक बटा आठ, एक बटा आठ का मतलब है साढ़े चार सौ। अगर मैं ऐसे ही कर दूं, साढ़े बारह मतलब आठ से नौ, सोलह परसेंट का मतलब क्या हो गया पच्चीस से उनतीस, और पच्चीस अट्ठे है चार सौ, दो सौ, दो सौ की वैल्यू चार सौ है, ठीक है। और उनतीस इंटू नौ, सौ अस्सी और इक्यासी, दो सौ इकसठ, ठीक है। ये कितना था दो सौ, दो सौ की वैल्यू चार सौ है, ये दो सौ इकसठ है। आपको इंक्रीमेंट निकालना है, कितना बड़ा, इकसठ की वैल्यू एक सौ बाईस आ जाएगी, आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। इतनी हो गई इतने से दो सौ से, पर दो सौ की वैल्यू चार सौ है तो मेरे को इंक्रीमेंट निकालना है इकसठ की वैल्यू, तो एक सौ बाईस आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बस और ट्रेन की स्पीड का अनुपात ये है, एक गाड़ी सात सौ बीस किलोमीटर तय करती है नौ घंटे में, यानी गाड़ी की स्पीड अस्सी आ गई, बस की स्पीड तीन चौथाई है इससे, तीन चौथाई का मतलब हो गया साठ, और पंद्रह की वैल्यू अगर साठ है चार गुना पंद्रह की ना, बिल्कुल ट्रेन की कितनी होगी एक सौ आठ, सत्ताईस चौक एक सौ आठ। तो डिस्टेंस कितना कवर होगा सात घंटे में ट्रेन के द्वारा, तो एक सौ आठ इंटू सात, सात सौ छप्पन, सात सौ छप्पन हमारा आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। फिर से कुछ क्वेश्चन अलग। अगला क्वेश्चन है ये, एक व्यक्ति गाड़ी की कीमत पचास परसेंट ऊपर अंकित करता है, सौ की चीज डेढ़ सौ अंकित कर दी उसने, और मुनाफा कमाता है दस परसेंट का, यानी एक सौ दस में बेची, डिस्काउंट दिया चालीस रुपए का, चार बटे पंद्रह, ठीक है, ये निकालना है। तो कितना आ जाएगा ये, छह सही दो बटा तीन का चार गुना, छह चौक चौबीस और आठ बटे तीन, छब्बीस पॉइंट छह सात, ए ऑप्शन आंसर हो जाएगा। ठीक है, ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बढ़िया क्वेश्चन देखिए ध्यान से। ए बी सी बी और डी, बड़ा कर लेते हैं, देखिए ध्यान से। A B C, A B C B और डी, बी का मान दो रखना है, बी का मान दो ही है, तो अगर डी लगाता हूं मैं यहां पर तो डी की जगह तीन आ जाएगा, डी की जगह तीन आ जाएगा, तीन दो चार तीन। अब देखिए क्या कह रहा है वो, क्योंकि बी की जगह दो था, सेम नहीं होता तो सेम बनाते। A plus C plus D, चार तीन सात तीन दस, दस, सी माइनस बी दो और इसका क्यूब, ठीक है, तो पांच का क्यूब हो गया एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस कहां पर है? सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ए बी सी तीन जोड़ों के बारे में बात हो रही है। ए बी को सौ मीटर की रेस में दस मीटर से हराता है, सौ ये ट्रेवल करेगा तो ये नब्बे ट्रेवल करेगा, ठीक है। और बी सी को दस मीटर से हराता है, तो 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 बी की वैल्यू नौ और दस से भाग होनी चाहिए, यानी A B C, A B C यानी इसे दस से गुणा करेंगे ये सौ आ गया, ये नब्बे आ गया, इसे नौ से गुणा करेंगे इक्यासी आ गया, ये आ गया। ये डिस्टेंस का रेशियो, ये रेशियो स्पीड का आ जाएगा, ठीक है।
यही रेशो आपका स्पीड का आ जाएगा। ध्यान से देखिए, ये स्पीड का भी रेशो है, ठीक है। अब वो क्या बोलता है, what is the ratio which are respective times taken by A B and C to complete the race. ठीक है, to complete the race, complete the race का मतलब क्या हुआ, डिस्टेंस सेम, डिस्टेंस अगर सेम है स्पीड और टाइम का अनुपात उल्टा हो जाता है, ठीक है, उल्टा हो जाता है। अब ध्यान से देखिए, या तो मैं ये कर दूं, एक नंबर ऐसा ले लूं जो एलसीएम हो इनका, उसे डिस्टेंस मान लूं, जैसे 81 इंटू हंड्रेड, एटी वन हंड्रेड, तो टाइम कितना आ जाएगा 81, तब जाके 8100 बनेगा, ये 90, तब 8100 बनेगा, ये 100, तब 8100 बनेगा। तो 81 90 100 देख लूं, या फिर मैं केवल दो पर ही काम कर लूं। अगर ये 10 9 था, टाइम का रेशियो 9 10 हो जाएगा अगर दूरी सेम है। 9 10 है नहीं है, 9 10 है नहीं है, 9 10 है नहीं है, केवल एक ही ऑप्शन में, डी ऑप्शन में बात खत्म हो जाएगी, अगले वाला लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ही है। एक सॉल्यूशन है जिसमें 45% अल्कोहल है, 60% वाले के साथ 2:3 में मिलाया गया, तो ये कितने का बन गया, इसका योग इसका अंतर के बराबर होता है, 5 की वैल्यू 15, 1 की 3, 3 की 9, तो 9 जोड़ गया, यानी चौवन, चौवन परसेंट वाला बन गया। अब इसके अंदर 72% वाला मिलाया और 66% वाला फाइनली बन गया। ये आ गया आपका 12, ये आ गया 6। तो किस अनुपात में हमने मिलाया, 1:2 में मिलाया। सी ऑप्शन आपका आंसर हो गया, ठीक है, सी ऑप्शन मेरा आंसर आ जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है यार, इस तरीके का क्वेश्चन मैंने क्लास में भी कराया आपको, अगर ध्यान हो तो। क्लास में तो मैंने बहुत तगड़े तगड़े क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है, ये तो कुछ भी नहीं है, पर एग्जाम क्रैक करना है तो भाई दिमाग खोल के रखना पड़ेगा। ये तो समझ आ गया होगा अब आपको, ठीक है, दिमाग खोल के नहीं रखेंगे तो एग्जाम क्रैक नहीं होने वाला है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, एक सोसाइटी में टू व्हीलर और फोर व्हीलर का अनुपात ये है 11:9। फोर व्हीलर में से एक चौथाई पेट्रोल व्हीकल्स हैं, यानी फोर व्हीलर की वैल्यू ऐसी लो जो 4 से भाग हो जाए। मैं 36 ले लेता हूं, अगर ये 36 आएगा तो ये 44 आ जाएगा। एक चौथाई पेट्रोल वाले हैं इसमें, एक चौथाई का मतलब हो गया 9 और बाकी बचे 27, ये पेट्रोल वाले हैं।
रिमेनिंग डीजल वाले हैं ये, और इसकी वैल्यू दे रखी है कितनी, इक्यासी, तीन गुना। तो टू व्हीलर कितनी है, इसका तीन गुना कर देंगे, 132 आंसर आ जाएगा। बी ऑप्शन आंसर आ गया। ठीक है, एप्लीकेशन कॉन्सेप्ट्स का। अगला क्वेश्चन देखिए, ये साठ परसेंट होता है कितना, तीन बटा पांच, चार बटा पांच, पांच से पांच घटा चार बटा तीन आया। जी एच का कितना है लगभग, चार बटा तीन कितना होता है, ये होता है। ठीक है, डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है ये, यदि ये प्रपोर्शन में है, यानी x minus one बटा x, अच्छा x की वैल्यू तो दे ही रखी है आपको। देखिए ये गलती हो जाती है, बहुत बच्चों से हुई होगी एग्जाम में, जरूरत ही नहीं है लिखने की। x की जगह पांच है, पांच में से एक गया तीन, और पांच दिया पंद्रह, और पांच बीस, पांच में से एक गया चार, चार की वैल्यू बीस आ गई, पांच गुना, तो सात का पांच गुना आ जाएगा पैंतीस, सी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। प्रपोर्शन है ना भाई, x की जगह पांच रखो, ये कितना आ गया चार, और ये कितना आ गया बीस, चार से बीस बन रहा है पांच गुना, तो सात से कितना बनेगा, पांच गुना पैंतीस बन जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन ही है आपके सामने, बड़ा क्वेश्चन। चालीस परसेंट पचास परसेंट, पहले दो सौ छियानवे ही काटता हूं, पांच गुना। ठीक है, अब आगे चलूंगा। चालीस पचास परसेंट का चालीस परसेंट यानी बीस परसेंट हो गया, बीस परसेंट का पांच परसेंट यानी एक परसेंट हो गया, एक परसेंट किसका, पांच का। ठीक है, एक परसेंट पांच का, परसेंट से परसेंट गया छह, सौ बटा छह आ गया बी की वैल्यू, पचास बटा तीन। देख रहे हो क्या किया, इसे काटा पांच से, पांच आ गया, पचास का चालीस परसेंट बीस परसेंट, बीस का पांच परसेंट, एक परसेंट, एक परसेंट पांच का परसेंट से परसेंट हटा दिया मैंने, ठीक है, पर इसका परसेंट बचा, पांच से तीस घटा दिया छः, तो नीचे सौ ऊपर छः, तो सौ बटा छः लिख दिया मैंने, तो बी की वैल्यू आ गई पचास बटा तीन। अगला देखिए, देखिए क्या कह रहा है, एक व्यक्ति के पास कुछ सिक्के हैं दस रुपए, पांच रुपए और दो रुपए के, इनकी जो संख्या है उनके प्रोडक्ट का अनुपात दे रखा है आपको तीन चार दो। अरे बहुत तगड़ा क्वेश्चन लग रहा है यार ये तो, दस रुपए, पांच रुपए और दो रुपए। मान लेते हैं इसकी संख्या x है नंबर, ठीक है, इसकी y है, इसकी z है, एक्स वाई और वाई जेड का अनुपात दे रखा है आपको कितना, Ratio product of the number of rupees ten and rupees five, एक सेकेंड दोबारा से, the ratio of the product of the numbers of rupees ten, अच्छा X Y Y Z Z X, ये आपको दे रखा है कितना, तीन चार दो, ठीक है, ये आपको दे रखा है तीन चार दो। अब क्या करेंगे, चार तिया बारह, एक्स वाई जेड दो। अब क्या कर सकते हैं, what could be the minimum amount of money, ठीक है, चलिए देखते हैं ध्यान से क्या हो सकता है। एक्स वाई जेड, आइए देखते हैं क्या हो सकता है। अगर मैं ये देखूं तो एक्स अनुपात जेड दे रखा है मेरे को तीन चार। अगर मैं ये देखूं इस टाइम मेरे को यही क्लिक कर रहा है, ठीक है, हो सकता है और भी कोई बेस्ट सॉल्यूशन हो इसका। वाई एक्स, और ये कितना आ गया वाई जेड तीन दो, ठीक है, ये एक ये दो। अब देखिए क्या बोलता है वो, जेड की जगह चार, एक्स की जगह तीन, जेड की जगह चार, एक्स की जगह तीन। ध्यान से देखिए, एक्स की जगह मैं तीन बनाता हूं इसे, तो ये तो तीन बन जाएगा, ये छः बन जाएगा, और अगर इसे चार बनाऊंगा तो भी ये छः बन जाएगा। बन गई बात। तो देखिए आ गया एक्स वाई जेड, एक्स की वैल्यू तीन आ गई, जेड की चार आ गई, वाई की छः आ गई, बात खत्म हो गई। अब तो आंसर आ जाएगा तीन दाम तीस, छः पंजे तीस, चार दूनी आठ, तीस, तीस और आठ यानी अड़सठ। इस टाइम मुझे यही क्लिक किया, हो सकता है और भी कोई बेस्ट सॉल्यूशन हो इसका, हो सकता है, मुझे यही क्लिक किया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन बढ़िया है यार, बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन बड़ा मतलब लेंथी है। पी वन अकेले दो तिहाई काम को आठ दिन में करता है, तो मैं बोलता हूं दो काम आठ दिन में, चार गुना तीन काम बारह दिन में, सात काम चौदह दिन में, बारह काम चौबीस दिन में, पूरा काम चौबीस दिन में, आठ का सोलह, पंद्रह का तीस। अब तीनों मिलके कितने दिन में करेंगे? सिंपल हो गया क्वेश्चन, दस पाँच और चार, एक सौ बीस बटा उन्नीस। दो ही ऑप्शन लगे हैं क्या? दो ही ऑप्शन लगे हैं देखो, पर आंसर एक सौ बीस बटे उन्नीस आएगा। लैंग्वेज बड़ी करके दे रखी है और कुछ नहीं है। बदलाव में पढ़ाया है मैंने, अगर ध्यान हो तो। ये आपको बताना है एम देखिए जब ऐसा प्रपोर्शन होता है तो हम बोलते हैं इसका प्रोडक्ट इसके प्रोडक्ट के बराबर है, एम स्क्वायर बराबर है सोलह के स्क्वायर के, ठीक है, एम स्क्वायर बराबर है सोलह के स्क्वायर के, तो सोलह के स्क्वायर के स्क्वायर सत्रह के स्क्वायर, और एम स्क्वायर बराबर है सोलह के स्क्वायर के, मतलब सोलह दूनी बत्तीस और एक तैतीस, तैतीस के स्क्वायर। आंसर आ गया बी ऑप्शन। ये देखना सीखिए, इसका मतलब क्या है कि भाई पास पास वालों का गुणनफल दूर दूर वालों के गुणनफल के बराबर होगा। एम स्क्वायर सोलह के स्क्वायर के बराबर, वैल्यू रखिए, आंसर आ गया। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ए और बी बिंदु एम से सेम टाइम पर एन की ओर निकलते हैं, बी एन पर पहुंचता है और एम की तरफ तुरंत वापस मुड़ता है। ए ही वो ए को मिलता है किसी बिंदु ओ पर, यहां मिलता है कहीं। डिस्टेंस है एम और एन का 245 और स्पीड है ए और बी की इतनी, तो डिस्टेंस ओ एन आपको बताना है, ठीक है। ध्यान से देखिए, डिस्टेंस ओ एन बताना है। टोटल डिस्टेंस कितना हो गया आपका 245, दोनों मिलके दो बार कैलकुलेट करेंगे तो 490 हो गया। ट्रेवल करेंगे, ये यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ पर आएगा, इतने में ही यहाँ आएगा, तो ये दूरी दो बार ट्रेवल हो रही है। स्पीड का अनुपात है 26 और पैंसठ, दो पाँच हो गया स्पीड का अनुपात। यही अनुपात डिस्टेंस का हुआ क्योंकि वो मिल रहे हैं। सात की वैल्यू 490, 70 गुना, तो 140 ये हो गया, ये हो गया 350, ठीक है, ये हो गया 350। क्योंकि क्योंकि एक सेकेंड रुकिए, बी रीचेस एन, तो आपको क्या बताना है, ए और बी बिंदु एम से बिंदु एन की ओर, दोनों यहां से एन की ओर जाते हैं एक ही समय पर, बी एन पर पहुंचता है और तुरंत एम की ओर चलना शुरू कर देता है। वह बिंदु ओ एम और एन के बीच पर ए से मिलता है। एम और एन के बीच की दूरी 245 किलोमीटर है। सही है, क्या दिक्कत है, आ गई ना दूरी, ये 140 आ गई। आपसे ये पूछी है, 245 में से घटा दो, 105 बचेगा। 105 का मतलब है बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। सही है, मुझे लगा कुछ गड़बड़ हो गई क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला है ये पी क्यू पी आर, ये बताना है। पी का वैल्यू 4 है, 4 बनाइए, 4 बनाएंगे तो 6 हो जाएगा, ठीक है। और भी कुछ कर सकता हूं, मुझे नजर नहीं, और भी कुछ नहीं हो सकता।
चार पाँच छ, चार पाँच और छः, बारह, चार चार गया, तीन पाँच आ गया, तीन चार चार ऐसे कैसे गया? <laughs> ऐसे थोड़ी चला जाएगा। बारह और बीस और तीस यानी छः दस पंद्रह। ऐसे इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि चार यहाँ से थोड़ी कट रहा है। हाँ ये जरूर कर सकता था। देखिए मैं क्या सोच रहा था, पी क्यू अगर मैं यहाँ डालता हूँ चार पाँच, ठीक है, चार से चार आएगा, तीन पाँच, तीन पाँच इसमें भी है इसमें भी है, पर इसमें सात है, सात कहीं नहीं दिख रहा दूर दूर तक, कट जाता, आंसर आ जाता ये ऑप्शन। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आएंगे। अगला क्वेश्चन है ये, ये भी एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, ध्यान से देखते हैं। दो छिक बारह और ये हो गया चौबीस बटे छः यानी चार, यानी तीन, बारह बटे तीन यानी चार, पी की वैल्यू तो चार आ गई जी, ये लो। क्यू देखते हैं, बारह डिवाइड बाय चार यानी तीन, तीन में से दो गया एक, ऊपर वाले को भूल जाओ, और चार बटे तीन अड़तालीस बटे तीन यानी सोलह, एक बटा सोलह, सोलह का मतलब है सोलह ऊपर चला जाएगा, और इसका स्क्वायर पूछा है, चौंसठ का square four zero nine six, answer हो गया। पर करना ऐसे ही है, ऐसा नहीं है कि आप एक एक चीजें लिख रहे हैं, पी लिख रहे हैं, क्यू लिख रहे हैं। मैं करा ही क्लास इसलिए रहा हूँ क्योंकि आपका अब एग्जाम है, कई बच्चों का मेंस का एग्जाम है, कल ही एग्जाम है, ठीक है। तो ये सारे सेशन आप लोगों के लिए खास डेडिकेटेड हैं, आप लोगों के लिए मेहनत करिए सारी, सारा टाइप कराना, सारा कंटेंट निकालना, इंपॉर्टेंट निकालना कि कोई कसर ना छूटे। फिर एसएससी के एग्जाम आने वाले हैं, तो ये करके जाइए। अड़तालीस साइड जब आप गिनेंगे ना, उसके अंदर पेपर में कितने सारे क्वेश्चन होंगे और आपको देख के समझ नहीं आएगा कौन सा हमारे लिए सही है, बंदा बीच में से ही छोड़ देता है। तो वो काम फिल्टर करने का हमने किया है। अगला क्वेश्चन है ये, <clears throat> P की जगह तीन, क्यू की जगह पांच, आर की जगह दो, तो तीन और दस तेरह और छः उन्नीस। अब उन्नीस मैंने ऊपर वाला निकाल लिया तो मैं सीधा आंसर मार्क कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि उन्नीस ये तो भाग नहीं करेगा उन्नीस को, ना ये करेगा ना ये करेगा। जब एक जगह मेहनत कर लिए तो नीचे वाले में ना करिए तो बढ़िया है। ये हमारा अगला क्वेश्चन, एक दुकानदार तीन उत्पाद ए बी सी खरीदता है और उन्हें क्रमशः बीस, तीस, चालीस परसेंट लाभ पर बेचता है। इन उत्पादों के विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है यदि क्रय मूल्य इतना है? आइए देख लेते हैं। तो मैं क्या करने वाला हूं, चालीस, तीस और बीस लेके करूंगा, आसान पड़ेगा मेरे को लग रहा है। बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, अड़तालीस में बेचेगा। अगला क्या है, तीस परसेंट लाभ पर यानी नौ रुपये, उनतालीस, अड़तालीस, उनतालीस कहीं दिख रहा है, यहां दिख रहा है, बात खत्म करो, आगे मत बढ़ो। इतने से ही आंसर मार्क करो, ठीक है, इतने से ही आंसर मार्क करो।
आगे मत करो भाई, बार बार सिखा रहा हूँ, आज से नहीं सालों साल से सिखा रहा हूँ। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ही है। इस तरीके का एक क्वेश्चन हमने मेंस बैच में आपको कराया है, अगर ध्यान हो तो। सेम आया MTS के अंदर, सोचिए <laughs> हमने कराया मेंस में, आया है MTS में, पर बुक में नहीं है, बुक में कहीं नहीं मिलेगा आपको इजीली, क्योंकि नए तरीके का क्वेश्चन है। हैन और गोट का अनुपात पाँच चार है, ए के अंदर बी के अंदर ये है, इनमें से कौन सा अनुपात टोटल का हो सकता है। ऐसे क्वेश्चन मैंने बताया था आपको क्या करना चाहिए। आप ये देखिए, पहले में कितने प्रतिशत हैन है, मुर्गियां कितनी है, पाँच बटा नौ, लगभग पचपन प्रतिशत, पाँच बटा नौ, ठीक है। ये कितना है, पाँच बटा बारह, ठीक है, तो हो गया चालीस और इकतालीस पॉइंट छः छः, आठ सही एक बटा तीन होता है, आठ पंजे चालीस और पाँच बटा तीन, चालीस और एक इकतालीस बचा दो बटा तीन, मैंने ऐसे ही लग दिया। अब जो टोटल नंबर ऑफ हैंड्स हैं यहाँ पर, चाहे ये किसी भी अनुपात में हो, टोटल जो है इकतालीस से बड़ा होगा, पचपन से छोटा होगा। अब मैं इसमें देखता हूँ ये क्या है, तीन बटा पाँच यानी साठ परसेंट, ये क्या है एक बटा तीन यानी तैतीस परसेंट, दोनों ही संभव नहीं है। इकतालीस और पचपन के बीच देखना है, नौ बटा बीस यानी पैंतालीस प्रतिशत, तो यही आंसर हो जाएगा भाई। सी ऑप्शन आपका आंसर आ गया, ठीक है, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। बढ़िया क्वेश्चन, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि उसने कुड भी बोला है, कुड भी के हिसाब से हम चल रहे हैं। सात बटा अट्ठारह, ये सात बटा अट्ठारह आता, सात बटा अट्ठारह का मतलब क्या है, देखिए ध्यान से, तो चालीस से भी कम बैठेगा ये। अगला है ये लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, ठीक है, ध्यान से देखना है सभी को। अरुण ने एक ओल्ड कंप्यूटर लिया और उस पर एक सौ दस रुपये खर्च करे, उसने फिर भोला को बेचा बीस परसेंट फायदे पे, भोला ने चंदन को और चंदन ने दस परसेंट मुनाफे पर। तो लास्ट से शुरू करना पड़ेगा। ग्यारह की वैल्यू ये है एक सौ आठ गुना, तो दस की कितनी हो जाएगी, एक हजार अस्सी, ठीक है। चंदन को वो एक हजार अस्सी का पड़ा, जो भोला ने बेचा नब्बे परसेंट की वैल्यू, तो सौ कितनी हो गई, बारह गुना यानी बारह सौ। भोला को पड़ा बारह सौ का, बारह सौ बीस परसेंट मुनाफे के बाद यानी एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू है बारह सौ, तो सौ परसेंट कितनी रहेगी, एक हजार। तो एक हजार में से एक सौ दस तो रिपेयर के खर्च करें हैं, तो अरुण ने कितने का खरीदा होगा, एक हजार माइनस एक सौ दस, यानी एट नाइन ज़ीरो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। MTS के लगभग सौ के करीब क्वेश्चन हमने आपको कराए हैं, लगभग सौ के करीब, जो आपको आने वाले एग्जाम में फिर से सेम टू सेम मिल सकते हैं। इन सब क्वेश्चनों का जो पैटर्न है वो बहुत अच्छा है, ट्रेंडिंग है, लेटेस्ट है। इन चीज़ों को करके जाएंगे तो पेपर में वाकई में लगेगा कि हाँ यार, हमने जो चीज़ें अब आई भी है ना वो बुक में से तो नहीं है, पर हम पढ़ कर आए हैं। ये लगातार मेहनत मैंने आईसीएआर पे चारों सेट मैंने आपको कराए, MTS के मैंने सारे सेट देके धांसू क्वेश्चन निकाले, एकदम गिनती के सो जो काम के हैं। हजार प्लस क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि मैं लगातार क्लास ही क्लास लिए जा रहा हूँ, पाँच सौ क्लास, पाँच सौ क्वेश्चन करा दिए, चार सौ क्वेश्चन करा दिए, जो काम के हैं। बाकी क्वेश्चन तो किताब में भी मिल जाएंगे, किताब में भी सोल्यूशन है, ठीक है, परंतु ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो किताब के नहीं है मैक्सिमम। इनकी किसी की लैंग्वेज अलग है, किसी में कैलकुलेशन अलग है, तो सब में कुछ ना कुछ अलग अलग है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को मेरी ये कोशिश अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि बहुत मेहनत करी है भाई। आईसीआर का एकदम लेटेस्ट निकलवाया, पूरा टाइप कराया, कंटेंट ढूंढा है, कौन सा कराना चाहिए कौन सा नहीं कराना चाहिए, इसके अड़तालीस सेट ढूंढे हैं, ठीक है, फिर वो कराए हैं आपको, उसमें से देखा कौन सा काम का है कौन सा नहीं है। और बहुत जल्द हम इसकी PDF भी आपके विद सोल्यूशन डलवा देंगे टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे जुड़े रहिए, ठीक है। लाइक करिएगा सेशन अगर अच्छा लगा हो तो। मिलेंगे आपसे अगले सेशन में। कोशिश यही रहेगी कि आपको मंजिल तक पहुंचाएं, जो जो चीज़ अपडेटेड आ रही है लगातार आपको कराते रहें, ठीक है। जय हिंद।